देखिए <clears throat> टॉपिक है conservation of mechanical energy. Mechanical energy क्या होती है? काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम होता है mechanical energy. तो लिखिए the sum of kinetic energy, the sum of kinetic energy and potential energy of a body is called mechanical energy. यानी mechanical energy को हम फिलहाल एम ई किए दे रहे हैं, is equal to kinetic energy plus potential energy, इसको हम कहते हैं mechanical energy. अब बताना यह है कि अगर बॉडी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाती है तो उसकी काइनेटिक भी चेंज होगी, पोटेंशियल भी चेंज होगी, ठीक है, लेकिन दोनों का सम हमेशा कांस्टेंट रहेगा। तो लिखिए the mechanical energy of a body, the mechanical energy of a body remains constant, the mechanical energy of a body remains constant while moving in a conservative force field, while moving in a conservative force field, conservative force field. Conservative force field क्या होता है? तो ऐसा फील्ड जिसमें फोर्स के द्वारा जो किया गया वर्क है वो पाथ पर डिपेंड नहीं करता, वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन पर डिपेंड करता है। मतलब जैसे ग्रेविटी है, ग्रेविटी कंजर्वेटिव फोर्स होती है। मान लिया आपको एच हाइट जाना है, ठीक है, यानी आपको ज़मीन से छत पे जाना है, तो एक तरीका तो होता है कि आप स्पाइडरमैन से चढ़ जाओ ऐसे ही, इधर देखिए, ये भी तरीका हो सकता है। एक होता है कि आप इस प्रकार एक सीढ़ी लगा लो, ऐसे चढ़ जाओ, स्लोप बना दो। एक होता है आप जीने के सहारे चढ़ जाओ, ठीक है, तो जा तो एच हाइट पे ही रहो ना, रास्ता चेंज है केवल। तो है नहीं, जीने का तो एक अलग सिस्टम है ना, ये से स्लोप अलग होता है, जीना अलग होता है। जीने में आप ऊपर जाओगे फिर आगे बढ़ोगे, ऊपर जाओगे, ऐसे चलोगे ना। तो कुल मिलाकर के तीनों ही केसेस में आप जा तो एच हाइट रहे हो ना, तो उसमें वर्क सेम रहता है। ये इंटर में आपको प्रूफ कराया गया था। तो ये कहा गया अगर कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड में चलना है तो ये एनर्जी हमेशा कांस्टेंट रहती है, ठीक है। वहाँ भी आपने पढ़ा था, वहाँ पर तरीका दूसरा था, एच हाइट से बॉडी को फेंका गया था और काइनेटिक और पोटेंशियल का सम कांस्टेंट प्रूफ कराया गया था। वही यहाँ भी करा रहे हैं, तो लिखने का तरीका थोड़ा चेंज हो जाएगा। पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, let a body of mass M, let a body of mass M, let a body of mass M move moved from point A to point B, यानी एक बॉडी है पॉइंट ए से पॉइंट ए से पॉइंट बी तक मूव करती है और इसका मास एम है। Move from point A to point B under the influence of a conservative force, यानी आपने यहाँ से एक फोर्स लगाया होगा ऐसे और बॉडी यहाँ से यहाँ तक मूव कर गई।
Under the influence of conservative force field, मतलब जो फोर्स लगा है ये कंजर्वेटिव फोर्स है। कंजर्वेटिव फोर्स ऐसा फोर्स होता है जिसके द्वारा किया गया वर्क इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है। यानी इस बॉडी को ऐसे घुमा करके यहाँ हम रख देते तब भी उतना ही वर्क हमको करना पड़ता है। जैसे फ्रिक्शन है वो कंजर्वेटिव नहीं है, अगर फ्रिक्शन में रास्ता चेंज करोगे ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड। तो अब ए से बी तक कितना वर्क किया गया, तो by work energy theorem, by work energy theorem, ये हमने एलेवेंथ क्लास में पढ़ा है। बोले हर चीज़ तो आप बता रहे हो एलेवेंथ पढ़ा है, तो फिर यहाँ जरूरत है क्या पढ़ने की, सबको तो एलेवेंथ में पढ़ के हम आए हैं। देखिए तो ए से बी तक जाने में वर्क कितना करना पड़ा, तो वहाँ पढ़ाया गया कि किसी भी बॉडी को अगर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाना है, मान लिया यहाँ पर इसकी वेलोसिटी वी ए है, यहाँ पर इसकी वेलोसिटी वी बी है, तो वर्क डन जो होता है इसकी काइनेटिक एनर्जी में चेंज के बराबर होता है, ठीक है। तो वर्क का फॉर्मूला हो जाएगा W is equal to, अब मैथमेटिकली ये फॉर्मूला होता है एफ डॉट डी आर, या डॉट ना लगाओ वेक्टर में चढ़ाइए दिक्कत जाएगी, एफ डी एक्स कर दो, यानी ये डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है यहाँ पर D x, F D x कहाँ से कहाँ तक, ए से भी ये वर्क डन हो गया, और ये फॉर्मूला किसके इक्वल होता है, half M V B square minus half M V A square. ये वर्क एनर्जी थ्योरम होती है, ठीक है, लिखते रहिए। Where V A and V B is the velocity of body at the point A and B, where V A and V B is the velocity of the body at A and B, यानी ए और बी पर वेलोसिटी है, और ये हम मान के चल रहे हैं कि वेलोसिटी बढ़ गई है भाई, तभी तो आपने चेंज ऐसे निकाला है ना भाई, आप वर्क कर रहे हो तो बॉडी की स्पीड बढ़ रही होगी ना, तो ये आपने वर्क किया, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर वन डाल दीजिए। और दूसरी चीज, अगर वर्क करोगे तो पोटेंशियल एनर्जी चेंज होगी, जितना वर्क करोगे वो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर भी होता है, और जितना वर्क करोगे वो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होगा। तो लिखिए if, if U A, U A and U B, ये यू है, if U A and U B be the potential energy of the body, be the potential energy of the body at the point A and B, at the point A and B, then तब ये वर्क डन किसके इक्वल होगा, A to B F D X, ये होगा चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी के। अब सिंपल सी बात है, अगर आपने काइनेटिक को यहाँ से यहाँ तक बढ़ा दिया है तो पोटेंशियल घट गया होगा, ठीक है, क्योंकि एक बढ़ेगा तो एक घटेगा। तो अगर आपने फाइनल में इनिशियल माइनस किया तो नेगेटिव साइन लगाना पड़ेगा, नहीं समझे भाई? आप काइनेटिक को बढ़ा, आपको डिफरेंस चाहिए तो डिफरेंस का नियम तो ये होता है कि फाइनल में हम इनिशियल माइनस करते हैं, लेकिन ये हम देख रहे हैं कि ये वैल्यू बड़ी है, ये वैल्यू सॉरी ये वैल्यू, ये वैल्यू बड़ी है, ये वैल्यू छोटी है, तो यहाँ पर आपको माइनस साइन लगाना पड़ेगा, नहीं समझे? या आप डायरेक्ट चाहें तो U A minus U B भी कर सकते हैं। इक्वेशन नंबर टू, इक्वेशन वन का ये पार्ट देखिए और ये पार्ट देखिए, दोनों सेम है ना भाई, ये सेम चीज़ लिखी है ना आपने, तो दोनों को इक्वेट कर दिया जाए। Equating equation one and two, जब आप इक्वेट करोगे तो क्या होगा, half M V B square minus half M V A square is equal to U A minus U B, यही तो आएगा ना। आप ए वाले को एक तरफ कर दो, बी वाले को एक तरफ कर दो, यू बी इधर ले आओ, तो half M V B square plus U B is equal to U A plus half M V A square. ये क्या है, काइनेटिक एनर्जी एट बी है, ये पोटेंशियल एट बी है, ये काइनेटिक एनर्जी एट ए है, पोटेंशियल एट ए है, यानी ये काइनेटिक एनर्जी है किस पॉइंट पे, B plus potential at B, यह है kinetic energy at A plus potential at A, इसको यू ए ही लिखा रहने दो। तो यही तो टोटल एनर्जी होती है, यानी total energy at A is equal to total energy at B. तो इसका मतलब ये हो गया total energy at A, total कौन सी एनर्जी है, mechanical energy at A is equal to total mechanical energy at B. ये तो प्रूफ करना था कि ए और बी पर दोनों मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट रहती हैं, ये प्रूफ है, नोट करिए इसको।